Hello guys, मैं हूं आपका दोस्त बिंदु और आज मैं बात करने वाला हूं character brief के बारे में कि character brief एक्चुअल में होता क्या है, character brief audition को क्रैक करने में क्यों हेल्प करता है, character brief किसी भी एक्टर्स के लाइफ में क्यों इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो character brief को डिटेल से समझेंगे और यही जानने का कोशिश करेंगे कि ऑडिशन देने के टाइम पे character brief क्यों इंपॉर्टेंट होता है, क्यों character brief के बारे में जानना जरूरी है, क्यों character brief जब तक किसी एक्टर को नहीं पता रहता है तो ऑडिशन क्रैक नहीं कर पाता है और ये ऑडिशन क्रैक में क्यों हेल्प करता है। इन सारे क्वेश्चन का जवाब आज का वीडियो में होगा, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने हुए रहिएगा और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारी बातें होती है फिल्म मेकिंग को लेकर इस चैनल पे, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। अब बात करते हैं कि character brief होता क्या है। देखिए, character brief का मतलब होता है कि किसी भी कैरेक्टर का जो स्किल है, जो उसके अंदर का जो गुण है, उसके बारे में जो जानकारी इकट्ठा करके जो बताया जाता है वही उसका ब्रीफ होता है। जैसे किसी भिखमंगा के कैरेक्टर को आप उठा लीजिए, तो वो भिखमंगा का जो कैरेक्टर है, वो भिखमंगा का बैकग्राउंड क्या है, वो कैसे बोलता है, भीख कैसे मांगता है, दिखता कैसे है, चलता कैसे है, उसका बाल का तरीका कैसे है, वो कपड़ा कैसे पहनता है, वो बैठता है तो कैसे बैठता है, वो हंसता है तो कैसे हंसता है, उसका फैमिली बैकग्राउंड कैसा है, वो पढ़ा लिखा भिखमंगा है कि अनपढ़ भिखमंगा है, वो किस तरह के परिवार से आया है, उसके बारे में सारा जानकारी को इकट्ठा करके बताना ही उसका ब्रीफ होता है, कैरेक्टर का ब्रीफ कहलाता है। तो ये था गाइस character brief उस भिखमंगे का। इसी तरह का अलग अलग कैरेक्टर का अलग अलग ब्रीफ होता है, अलग अलग स्किल होता है। तो ये character brief आप समझ गए कि character brief होता क्या है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों होता है, वो भी खास करके ऑडिशन में। तो ऑडिशन में इंपॉर्टेंट इसलिए होता है कि ऑडिशन देने के टाइम पे आपको एक डायलॉग मिलेगा, उस डायलॉग को तो आप याद कर लीजिएगा, लेकिन वो डायलॉग बोल कौन रहा है इसके बारे में जब तक आपको पता नहीं चलेगा ना, तब तक आप अच्छे से अपना ऑडिशन नहीं दे पाइएगा। तो आपको पता करना होगा कि ये जो डायलॉग बोल रहा है वो आदमी है कौन, वो एक पढ़ा लिखा आदमी इंसान है, या फिर वो एक अनपढ़ इंसान है, या फिर वो एक बिजनेसमैन है, या फिर वो एक सर्विसमैन है, या फिर वो एक यंग आदमी है, या फिर वो एक ओल्ड एज आदमी है। ये किस तरह का आदमी है जो इस डायलॉग को बोल रहा है, जिसको हमको ऑडिशन देना है, उसके बारे में आपको पूछना पड़ेगा। अगर आपको नहीं पता है, आपको कोई नहीं बता रहा है, तो आपको अपने कास्टिंग डायरेक्टर से पूछना पड़ेगा कि सर ये जो कैरेक्टर है इसके बारे में थोड़ा हमको बताइए, ये कैसे चलता है, ये कैसे बोलता है, ये कैसे पढ़ता है, ये कैसे दिखता है, ये कैसे हंसता है, इसका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, ये पढ़ा लिखा है कि नहीं पढ़ा लिखा है, ये ये कपड़ा पहनता है तो किस तरह का पहनता है, ये बोलता है, ये हंसता है, ये रोता है, गाता है, हर एक चीज पूछ लीजिए। जब तक आप नहीं पूछिएगा ना, तब तक आप अच्छे से उस कैरेक्टर को ऑब्जर्व नहीं कर पाइएगा, और जब तक आप उस कैरेक्टर को अच्छे से ऑब्जर्व नहीं कर पाइएगा तब तक आप उस डायलॉग को अच्छे से बोल नहीं पाइएगा। अगर आप एक अच्छे एक्टर भी हैं तभी भी आपको character brief का जानना बहुत जरूरी है। अगर आप बिना character brief को जाने हुए बस उस डायलॉग को जो आपको मिला है ऑडिशन के टाइम पे, उस डायलॉग को बस आप बोल दिए, अच्छे से परफॉर्म कर दिए, तो ये आपका चांस नहीं होता ऑडिशन को क्रैक होने का। आपका पचानवे परसेंट चांस होगा कि आपका ऑडिशन सिलेक्ट नहीं होगा, आपको अनफिट कर दिया जाएगा। क्योंकि जिस तरह की सिचुएशन को सोच के उस कैरेक्टर को लिखा है राइटर ने, उस तरह का सिचुएशन में आप उस तरह के कैरेक्टर को आप परफॉर्म नहीं किए हैं, क्योंकि आपको character brief पता ही नहीं था, आप तो बस ऐसे ही गए और परफॉर्म कर दिए, क्योंकि आप अपने को बहुत अच्छे एक्टर मानते हैं। तो यहाँ पर आपका फेल हो जाता है आइडिया यार, यहाँ पर आपके साथ मैं एग्री नहीं करता हूँ। आप अच्छे एक्टर हैं मानते हैं, लेकिन आपको character brief का जानना बहुत जरूरी है। और यहीं पे कोई एक सोसो एक्टर जो ज्यादा अच्छा नहीं है, जो ज्यादा खराब नहीं है, उसको अगर अच्छे से character brief बता दिया जाता है कि देखो भाई ये जो कैरेक्टर है ये कैरेक्टर कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है और ये थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब है और इसका अभी अभी ब्रेकअप हुआ है अपने गर्लफ्रेंड के साथ और इसका फैमिली बैकग्राउंड जो है बहुत रिच फैमिली बैकग्राउंड का ये है, लेकिन मेंटली थोड़ा सा डिस्टर्ब है और अभी इसका गर्लफ्रेंड से ब्रेकअप हुआ है जिसकी वजह से और थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब हो गया, लेकिन पढ़ने में बहुत तेज है ये। ये बात जब आपको बता दिया गया तब आप इन सारे गुण को दिमाग में रख के एक अच्छे कैरेक्टर को बनाइएगा अपने माइंड में और उसके बाद फिर उस डायलॉग को पढ़िएगा कि अगर इस तरह का लड़का अगर ये डायलॉग बोलता है तो कैसे बोलेगा। ये आपके अंदर का सोच है, ये आपके अंदर का जो कला है ना, एक एक्टर के अंदर जो होता है वो कला आपको यहाँ पर हेल्प करेगा। और फिर आप उसको ऑडिशन दीजिएगा तो एक सोसो एक्टर जो ज्यादा अच्छा भी नहीं था, जो ज्यादा खराब भी नहीं था, वो आपसे बढ़िया परफॉर्म कर देगा। आप भले ही एन एस डी से पास आउट हैं, आप एफ टी आई का स्टूडेंट रह चुके हैं, ये कुछ नहीं काम करेगा। वहां पर character brief अगर एक सोसो एक्टर को मिल जाएगा ना तो वो ऑडिशन को क्रैक कर देगा, क्योंकि उसको पता है यार उस कैरेक्टर के बारे में। और जैसे ही उस तरह को परफॉर्म करेगा और उसका ऑडिशन उसका casting director, creative direction team, writers team सब बैठ के देखेगा तो उसको लगेगा क्या रे ऐसे ही तो हम एक्टर्स को लिखे थे, यही सोच के तो हम लिखे हैं, एकदम फिट बैठ रहा है एक्टर्स मेरे कैरेक्टर्स में। और वो एक्टर का चांस पचानवे परसेंट हो जाता है सिलेक्ट होने का। तो character brief इतना बड़ा रोल प्ले करता है। किसी भी खास एक्टर को एक अच्छा character brief मिल जाएगा ना तो वो फाड़ देगा। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और मैंने ऐसे बहुत सारे एक्टर्स को एक अच्छा character brief जब दिया है ना तो अच्छा परफॉर्म किया है। मैं खुद देखा हूँ यार, मैं ऑडिशन लिया हूँ, मैं खुद देखा हूँ, बहुत अच्छा परफॉर्म किया। और वो एक्टर कुछ खास नहीं था, जब वो सेट पर आया फाइनली शूट करने के टाइम तब वहां पर वो मतलब बर्बाद कर दिया सीन को। ये भी हुआ है क्योंकि वो अच्छा एक्टर था नहीं, उसको एक अच्छा character brief मिला था, इसके वजह से उसका ऑडिशन क्रैक हो गया था, लेकिन फाइनली वो सेट पर अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया और उसके वजह से उसका जो कैरेक्टर का जो ट्रैक है धीरे धीरे राइटर्स उसको खत्म कर दिया, क्रिएटिव उसके साथ बैठा और कैरेक्टर को ही खत्म कर दिया, मरवा दिया या फिर फॉरेन भेजवा दिया या फिर दोस्तों के पास भेजवा दिया, हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया। इस तरह से उस कैरेक्टर को खत्म कर दिया जाता है अगर एक्टर अच्छा परफॉर्म नहीं करता है तो। तो ये भी होता है, लेकिन character brief की वजह से वो सिलेक्ट हुआ था, इस बात को समझना बहुत जरूरी है। अगर उसको अच्छा character brief नहीं मिलता तो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता और उसकी वजह से सिलेक्ट नहीं हो पाता। तो character brief इसलिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब फिल्मों को ही उठा लीजिए ना, फिल्मों में लोग अपने कैरेक्टर को समझने के लिए तीन तीन महीना रिसर्च करते हैं और बिल्कुल शांत जगह पे चले जाते हैं, किसी पहाड़ी इलाके में जाते हैं और उस कैरेक्टर को अपने अंदर समेटते हैं, उस कैरेक्टर के ऊपर रिसर्च करते हैं, पूरी तरह से उस कैरेक्टर को घोल के पी जाते हैं और उसके बाद आते हैं और फिल्म शूट करते हैं। ये कारण है फिल्मों को यादगार बनाने में, उस कैरेक्टर को यादगार बनाने में, और इसी वजह से उस कैरेक्टर को लोग हमेशा याद करते हैं। और इसी वजह से आज गब्बर को आप याद करते हैं, कटप्पा को याद करते हैं, जय वीरू को याद करते हैं। सिर्फ और सिर्फ यही कारण है कि वो एक्टर उस कैरेक्टर को खा गया, इतना अच्छा से अपने अंदर समेट के, इतना अच्छा से अपने अंदर उसको ढाल के और परफॉर्म किया ना कि आज तक उस फिल्म को लोग याद करते हैं, आज तक उस कैरेक्टर को लोग याद करते हैं। तो character brief बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस बात को आप जरूर समझिए। और जब भी ऑडिशन देने जाइए एक अच्छा सा character brief मांगिए अपने कास्टिंग डायरेक्टर से। जब तक कि आप सेटिस्फाइड नहीं हो जाते हैं तब तक आप उससे बैठ के आप character brief मांगिए, character brief के बारे में पूछिए, उस कैरेक्टर के बारे में समझने का कोशिश कीजिए। बस ऑडिशन मत दीजिए, भीड़ का हिस्सा मत बनिए, भीड़ से अलग बनिए। एक एक दिन में मैं देखा हूं दस से पंद्रह पंद्रह ऑडिशन एक्टर्स देते हैं बॉम्बे में, पूरा दिन दिन भर निकलते हैं और ऑडिशन देते रहते हैं और शाम को आते आते तक पंद्रह पंद्रह ऑडिशन देके घर आते हैं और ऐसे डेली करते हैं, महीनों करते रहते हैं और कोई भी ऑडिशन का क्रैक नहीं होता। यही कारण है क्योंकि वो character brief नहीं मांगते हैं, उनको बस लगता है कि यहाँ वाला ऑडिशन दे दूं, वहां वाला ऑडिशन दे दूं, वहां वाला ऑडिशन दे दूं, और कोई ऑडिशन मिस हो जाता है तो टेंशन लेके बैठे हुए रहते हैं। नहीं, आपको फ्री माइंड रहना है, बिल्कुल कूल माइंड रहना है। जब तक आपका माइंड फ्री नहीं रहेगा तब तक आपके दिमाग में कोई दूसरा कैरेक्टर नहीं आ पाएगा। आपका दिमाग में अलग अलग बात चलते रहेगा तो आप कैरेक्टर को अच्छे से समझ नहीं पाइएगा, क्योंकि आपका दिमाग डिस्टर्ब है। तो माइंड को बिल्कुल फ्री रखिए, बिल्कुल कूल रहिए, और जितना दिमाग खाली रहेगा उतना ज्यादा नए नए कैरेक्टर को अपने अंदर ढालिएगा। और जब आपको character brief अच्छा मिल जाएगा तो आप अच्छा परफॉर्म कीजिएगा। तो दिन में एक या दो ही ऑडिशन दीजिए, लेकिन अच्छे से कैरेक्टर के ब्रीफ को समझ के दीजिए, कैरेक्टर के बारे में जानकारी इकट्ठा करके दीजिए, उसके ऊपर काम कीजिए। यह भी हो सकता है कि आपको एक दिन में किसी भी कैरेक्टर को अच्छे से नहीं समझे हो तो आप घर चले जाइए, अगला दिन आइए ऑडिशन दीजिए, लेकिन उसके ऊपर काम करके आइए, अपना पूरा होमवर्क कंप्लीट करके आइए। और जब आप एक बार आप character brief अच्छे से कर लीजिएगा ना, अपने ऊपर समझ लीजिएगा, उस कैरेक्टर को अपने अंदर समेट लीजिएगा, तो आपका कोई नहीं रोक सकता आपको ऑडिशन को क्रैक करने में। ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। और ऐसा मैं देखा हूँ यार, बहुत नजदीक से देखा हूँ, एक साधारण से एक्टर्स को ऑडिशन क्रैक करते हुए और बड़े बड़े टीवी सीरियल और फिल्मों में काम करते हुए। और एक बार अगर उनका चेहरा दिख जाता है और अच्छा परफॉर्म कर देते हैं तो वो फिर हिट हो जाते हैं। ऐसे ही एक्टर्स या स्टार बनते हैं और हीरो बनते हैं। ये मैं बहुत नजदीक से देखा हूँ, इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच में शेयर भी कीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करते जाइएगा। तब तक के लिए कीप वॉचिंग एंड जय हिंद दोस्तों।